कक्षा नौवीं के सभी विद्यार्थियों को नमस्कार। आप सभी का Saint Angels Public School की ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है, अभिनंदन है। हमें उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ होंगे और आपसे प्रार्थना भी है कि आप सब लॉकडाउन का पूरी तरह से पालन करें, घरों में रहें, सुरक्षित रहें। आज मैं आपके सामने कक्षा नौ का हिंदी व्याकरण का एक टॉपिक लेकर उपस्थित हूँ, जिसका नाम है ALANKAR. HINDI VYAKARAN में हम ALANKAR पिछले कई दिनों से पढ़ रहे हैं। ALANKAR हमने पूरा पढ़ लिया है, पूरा टॉपिक। अब हम इसकी कुछ प्रैक्टिस पेपर का अभ्यास कार्य है जिसे हम करने जा रहे हैं, आज हम करेंगे। देखिए अभ्यास कार्य नंबर 22 प्रैक्टिस पेपर में क्वेश्चन है, ALANKAR किसे कहते हैं, उसके भेद बताइए। ALANKAR शब्द अलम और कार से मिलकर बना है। ALANKAR, देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, ALANKAR किसे कहते हैं, उसके भेद बताइए। ALANKAR शब्द अलम और कार से मिलकर बना है, इसका अर्थ होता है सजावट करने वाला। इस तरह काव्य के शब्द और अर्थ के माध्यम से, काव्य में शब्द और अर्थ के माध्यम से सौंदर्य उत्पन्न, चमत्कार या सौंदर्य बढ़ाने वाले तत्व ALANKAR हैं। ALANKAR के दो भेद होते हैं, अर्थालंकार और शब्दालंकार। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन होगा। दूसरा प्रश्न है, प्रश्न संख्या 2, उपमा ALANKAR की परिभाषा उदाहरण सहित दीजिए। उपमा ALANKAR देखिए क्या होता है, जब किसी एक वस्तु या व्यक्ति के समान गुणों की तुलना किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति से की जाए, वहाँ उपमा ALANKAR होता है। जैसे हरिपद कोमल कमल से, यहाँ भगवान के चरणों की तुलना कोमल कमल से की गई है। उपमा ALANKAR है जब किसी एक वस्तु या व्यक्ति के समान गुणों की तुलना किसी अन्य वस्तु या व्यक्ति से की जाए, वहाँ उपमा ALANKAR होता है। जैसे हरिपद कोमल कमल से, यहाँ भगवान के चरणों की तुलना कोमल कमल से की गई है। तो इस तरह से यहाँ तुलना की गई है। इसमें सा, से, सी, सम आदि सब वाचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, श्लेष ALANKAR को सोदाहरण समझाइए, उदाहरण के साथ समझाइए। श्लेष ALANKAR, श्लेष का अर्थ है चिपकना। जब किसी एक शब्द, जब किसी एक शब्द का प्रयोग एक ही बार हुआ हो, जब किसी शब्द का प्रयोग एक ही बार हुआ हो किसी काव्य पंक्ति में, पर उसके अर्थ एक से अधिक हो तो वहाँ श्लेष ALANKAR होता है। जैसे मंगन को देख पट देत बार बार, मंगन को देख पट देत बार बार। अब यहाँ पट शब्द का प्रयोग एक ही बार है, लेकिन पट शब्द के यहाँ दो अर्थ हैं। यहाँ पट शब्द का प्रयोग एक ही बार हुआ है, परंतु उसके अर्थ एक से अधिक है। जैसे पहले पट का वस्त्र, पट का अर्थ यहाँ वस्त्र भी है और दूसरा पट का अर्थ यहाँ दरवाज़ा या किवाड़ भी है। तो इस तरह से मंगन मांगने वाले को देख करके, भिखारी को देख करके वह बार बार दरवाज़ा बंद कर देता है या उसको बार बार वस्त्र दे देता है। तो पट शब्द के यहाँ दो अर्थ निकलते हैं। एक ही शब्द हो उसके एक से अधिक अर्थ हो तो वहाँ श्लेष ALANKAR होता है। चौथा क्वेश्चन है, उपमा और रूपक का अंतर उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। उपमा और रूपक का अंतर उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। उपमा ALANKAR में उपमेय और उपमान में समानता प्रदर्शित की जाती है। उपमा ALANKAR में उपमेय और उपमान में समानता प्रदर्शित की जाती है, किंतु रूपक में उपमेय उपमान में एक रूपता दिखाई जाती है। उपमा और रूपक में अंतर बताना है तो उपमा में तो चार अंग होते हैं उपमा के, उपमेय, उपमान, वाचक शब्द और धर्म। तो उपमा ALANKAR में उपमेय और उपमान में जो है समानता प्रदर्शित की जाती है, किंतु रूपक में उपमेय और उपमान की अत्यधिक समानता के कारण उन, उनमें एक रूपता दिखाई जाती है, अर्थात दोनों में दोनों में कोई भेद नहीं रहता। जैसे पीपर पात सरिस मंडोला, यहाँ देखिए सरिस शब्द आ रहा है, सा से सी सम सरिस, ये उपमा ALANKAR का वाचक शब्द है। तो यहाँ तो देखिए यहाँ पीपल का पत्ता और मन में समानता दिखाई गई है कि पी, पीपल के पत्ते की तरह मन जो है वो डोलता है, घूमता है। यहाँ दूसरा उदाहरण देखिए रूपक ALANKAR का, चरण कमल बंदौ हरिराय, यहाँ चरण व कमल दोनों को एक कर दिया गया है, उनमें कोई भी भेद नहीं है, दोनों को एक कर दिया गया है। पांचवा ALANKAR देखिए आप, पांचवा प्रश्न है, अब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।